नमस्कार दोस्तों, sushant singh rajput case में बहुत कुछ अपडेट अभी नहीं आ रहा है और एजेंसियां बिल्कुल चुप्पी साधे हुए बैठी हुई है। और कोविड के कारण जो एक शोरगुल हंगामा प्रदर्शन जो हमारी साइड से हो रहा था वो भी कुछ ज़्यादा नहीं हो पा रहा है, वो भी शांति है वहाँ भी। तो इस मामले में कहीं ना कहीं हर तरफ से शांति आ चुकी है, परंतु क्या हम शांत रहने के लिए आए हैं? इतने सालों की, एक साल तीन महीने से लगातार हम लोग इस विषय पे आवाज़ उठा रहे हैं और आवाज़ हम उठाते रहेंगे। परंतु आज जो मैं आपको एक चीज़ कहने वाला हूं, जो कि एक खबर आ रही है और उसके मुताबिक sushant singh rajput की जो हत्या हुई है उसका राज सिर्फ सात दिनों के बीच का कहानी है, सात दिनों की बात है। तो आइए चलिए मैं वीडियो की शुरुआत करता हूं और आपको मैं विस्तार से बताता हूं। आज जो मैं बताने वाला हूं वो ये है कि सात दिनों के बीच छुपा था sushant singh rajput की मौत का राज। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान सुशांत रिया एक साथ ही रह रहे थे। रिया को साथ रहते रहते करीब तीन महीने बीत चुके थे, परंतु आठ जून की सुबह अचानक एक ऐसी खबर आती है जिससे कि तहलका मच जाता है। हर जगह हर जगह ये बात होने लगती है। और वो बात ये थी कि दिशा सालियान की एक पार्टी में रात को झगड़ा होता है, रात को छेड़छाड़ होती है दिशा सालियान के साथ, और वो पार्टी डिनो मोरिया के घर पे हो रही होती है। और उस पार्टी में बॉलीवुड के बड़े-बड़े नाम, बड़े-बड़े सितारे जो खुद को अपने आप को बॉस, बिग बॉस और पता नहीं भाई, बादशाह सब कहते हैं, वो सारे लोग वहाँ मौजूद थे। और उस पार्टी में दिशा सालियान के साथ छेड़छाड़ हुई। दूसरी बात ये कि उस पार्टी में राजनीतिक लोग भी मौजूद थे और एक ऐसे राजनीतिक व्यक्ति जिसका कि महाराष्ट्र में वर्चस्व है, बड़ा नाम है, वो भी वहाँ मौजूद था। लेकिन उस रात को उस पार्टी में कितनी ज़्यादा बदमाशियाँ हुई, दिशा सालियान के साथ छेड़छाड़ हुआ और दिशा सालियान ने छलांग लगा दी और दिशा सालियान की मौत हो गई। जबकि ये बातें आपको सोचना होगा कि दिशा सालियान ने छलांग क्यों लगाई, उसके साथ जब छेड़छाड़ हो रही थी या उसे फेंक दिया गया, ये अभी रहस्य की बात है। परंतु जो मैं बात कहना चाहता हूं कि उस रात को दिशा सालियान की जब मौत की खबर आती है सुबह सुबह, और पुलिस ने आनन फानन में दिशा की मौत को बिल्कुल फिनिश कर दिया, आत्महत्या करार दे करके, और कहानी को ही ख़त्म कर दिया, साथ ही साथ कंप्यूटर के सारे डाटा भी डिलीट कर दिए। परंतु उसके बाद से sushant singh rajput बहुत परेशान हो गए और उन्हें ये डर हो गया कि दिशा सालियान की जो हत्यारे हैं वो sushant singh rajput पे भी हमला कर सकते हैं, sushant singh rajput के भी जान के खतरा कर सकते हैं। क्योंकि दिशा सालियान, जैसा कि सुनने में आया, लोगों ने कहा कि दिशा सालियान ने मरने से पहले बहुत सारी बातें sushant singh rajput को बताई थी और sushant singh rajput के पास ये सारे उस रात की घटना के बारे में जानकारी थी। और ठीक इसके करीब छः दिन के बाद हम देखते हैं कि हमारे पास एक बहुत दुखद खबर आती है कि sushant singh rajput की हत्या हो गई। अब ये बीच के जो छः दिन है, इन छः दिनों में क्या-क्या हुआ घटनाक्रम, और इन छः दिनों में रिया चक्रवर्ती सबसे बड़ी संदेह के घेरे में है, क्योंकि रिया चक्रवर्ती इन छः दिनों के दौरान sushant singh rajput से लड़ाई झगड़ा करके अपने घर को चली जाती है, सारा सामान पैक करके, साथ ही साथ sushant singh rajput का सारे नंबर्स को ब्लॉक कर देती है, अपने कई चीज़ के पासवर्ड्स वगैरह और जो उनके कुछ गैजेट्स से मोबाइल, लैपटॉप्स, ये सारे चीज़ें समेट करके रिया चक्रवर्ती चली जाती है सुशांत के घर से। तो क्या ये शक सिर्फ और सिर्फ रिया चक्रवर्ती पे है? बीच के छः दिन में ऐसा क्या हुआ कि रिया चक्रवर्ती भागती है? और siddharthpithani जो कि जेल में बंद है, वो उसी फ्लैट में, उसी बिल्डिंग में रह रहा था, अलग फ्लैट में। तो उस बिल्डिंग में रहना और sushant singh rajput के टच में था वो, तो शक के घेरे में सिर्फ दो ही व्यक्ति सामने नजर आ रहे हैं, रिया चक्रवर्ती और siddharthpithani। क्योंकि siddharthpithani को भी सारी एक्टिविटीज़ मालूम थी और इन बीच में, इन दोनों के बीच में, रिया चक्रवर्ती और siddharthpithani के बीच में रेगुलर कन्वर्सेशन है, जो कि अभी मिला है डाटा और व्हाट्सएप चैट्स और व्हाट्सएप कॉल्स, ये सारे जो अभी मोबाइल टावर से जो कनेक्टेड था वहाँ से बहुत सारे डाटा मिले हैं। तो इसका मतलब ये है कि सारा शक और सारा राज उन छः दिनों के बीच में छिपा हुआ है। सिर्फ उन छः दिनों के बीच का बहुत कुछ जांच करने की ज़रूरत है, बहुत सारे चीज़ सामने आ सकते हैं। तो अब शक की सुई सिर्फ दो लोगों पे, पीठानी और रिया पे घूम रही है। चलिए अगला कुछ भी अपडेट आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।